नमस्कार तो आज है derby और ये derby भाई सबसे ऊपर है मतलब कि कोई कहीं की derby ले लो आप पूरे वर्ल्ड में, ये derby का लेवल ही अलग है। सबसे पहली बात तो ये हो गई। फिर हम बात करते हैं आज के मैच की। देखिए ATK Mohun Bagan versus East Bengal, कौन सी टीम फॉर्म में आपको पता है, ATK Mohun Bagan थोड़े फॉर्म में चल रही है, मतलब compare to East Bengal. और देखिए टीम कंपैरिजन की बात करें तो भाई बहुत बेटर टीम है ATK Mohun Bagan, और इस मैच से जीतने पर फायदा तो दोनों टीम का, लेकिन ज्यादा फायदा ATK Mohun Bagan को होगा। East Bengal को थोड़ा सा फायदा ये हो सकता है कि भाई वो पॉइंट टेबल में थोड़ा सा एक प्लेस अप कर जाएगी। और देखिए ATK Mohun Bagan की बात करें तो वो अगर इस मैच को जीतते हैं तो वो तीसरे नंबर पर आ जाएंगे, क्योंकि गोल डिफरेंस के कारण वो बेंगलुरु एफसी से ऊपर आ सकते हैं। और East Bengal देखिए अभी 19 पॉइंट है, अगर इस मैच को जीत जाते तो जमशेदपुर एफसी के ऊपर चले जाएंगे, ठीक है, तो ऐसा हो सकता है। तो आज मैं आपको बताऊंगा वेक्टर एक्स की थंडर बॉल के बारे में। अगर आप ट्रेनिंग या मैच के लिए एक बेहतर बॉल देख रहे हैं तो this can be the best option. ये ball fifa certified है और indian कंडीशंस के हिसाब से ड्यूरेबल एंड क्वालिटी प्रोवाइड करती है। अगर आप इस बॉल को खरीदना चाहते हैं तो आप वेक्टर एक्स की वेबसाइट पर जा सकते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और आपको ये बॉल फ्री में भी मिल सकती है। उसके लिए आप जाइए मेरे Instagram page पर और मुझे फॉलो कीजिए, क्योंकि वहां मैं बहुत से मैचेस के प्रेडिक्शन पर गिव अवे करता हूं, जिसमें सही प्रेडिक्शन पर एक lucky winner vector x की थंडर बॉल जीत सकता है। So don't miss this opportunity. और देखिए दोनों टीम्स के करंट फॉर्म की अगर आप बात करें तो पिछले पांच मैचों में दोनों टीम्स ने दो ही मैच जीते, दोनों टीम ने, और दो मैच हारे भी है। तो अगर ऐसे फॉर्म की बात करें तो दोनों टीम का बराबर चल रहा है, दो ही मैच जीते है ना पिछले पांच मैचों में। लेकिन अगर आप पिछले कुछ डर्बीज की बात करें तो वो ATK Mohun Bagan ने जीती, East Bengal ने नहीं जीती। और इस सीजन की जो लास्ट derby थी वो भी ATK Mohun Bagan ने ही जीती थी। तो derby की बात करें तो ATK Mohun Bagan का दबदबा चल रहा है अभी derby में तो फिलहाल। अब देखिए गेम प्ले की हम थोड़ी सी बात करते हैं कि किस तरह का गेम प्ले जो है ATK Mohun Bagan या East Bengal कर सकती है। तो देखिए आपने पिछले कुछ मैचेस में देखा है कि जो East Bengal है तो East Bengal देखिए विंग्स के थ्रू अपने अटैक्स बनाने की कोशिश करती है, क्योंकि सेंट्रल जोन में उतनी स्ट्रांग ही नहीं है वो। मिड में भले उनके पास अच्छे प्लेयर्स है लेकिन उनकी सप्लाई लाइन जो अच्छे से बनी नहीं पाती है, तो विंग्स के थ्रू उनके अटैक बनते हैं। इसलिए आप देख सकते हैं महेश सिंह का जो है है ना एकदम अलग लेवल पे चल रहे हैं, क्योंकि उनके साइड से क्रॉसेस वगैरह बहुत आ रहा है, फिनिशिंग उनके है ना, उनके क्रॉसेस पे फिनिशिंग अच्छी मिल जा रही है स्ट्राइकर्स को। तो इसलिए आप बोल सकते हैं कि विंग्स के थ्रू थोड़े से अटैक जो है वो उनके ज्यादा बेटर बन रहे हैं। और अगर आप ये बोले कि कोई एक गेम प्ले स्टाइल बना हो East Bengal का, तो मुझे तो ऐसा लगता नहीं कि वो गेम प्ले स्टाइल बना है। अगर वो बना होता तो ज्यादा बेटर रिजल्ट उनको मिल सकते थे, मुझे नहीं लगता बना है, ठीक है। वही फोर फोर टू की फॉर्मेशन पे चल रहे हैं और उतना सक्सेसफुल रिजल्ट उस फॉर्मेशन पे उनको एक तो मिल भी नहीं रहा है। और स्टीफन कॉन्स्टेंटाइन की कुछ टैक्टिक्स है उनके ऊपर भी काफी डाउट्स है लोगों को भी और मुझे भी है, तो उतना मैं खास गेम प्ले East Bengal करती है या कर रही है अभी तो नहीं कर रही है। तो उनके जो गोल है कि आप बोलेंगे कोई बिल्डअप प्ले करके मिलते हैं खतरनाक तरीके से, वैसे तो कुछ नहीं मिलते, मतलब वही कोई क्रॉसेस आ गया, एक क्लेटन सिल्वा का कुछ जादू चल जाए तो उनके गोल मिलते हैं, बाकी कोई अलग वे में तो मुझे उस टाइप का नहीं लगता उनका, ठीक है। फिर अगर बात करते हैं ATK Mohun Bagan की, तो ATK Mohun Bagan देखिए थोड़ी सी सेट टीम है compare to East Bengal, और काफी टीम्स ISL की काफी टीम्स से भी अगर आप कंपेयर करें तो काफी सेट टीम है, ऑर्गेनाइज टीम है। लेकिन जब से उनके जो काउको थोड़े से बाहर गए तब से थोड़ी सी उनको प्रॉब्लम क्रिएट होना चालू हुई, तो वो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। अभी उनके पास जो है अदर उन्होंने प्लेयर्स लिए, लेकिन इस मैच के लिए अगर आप बोलेंगे तो वो जो उन्होंने न्यू साइनिंग्स करी है वो उतनी प्लेइंग इलेवन में उतनी सेट नहीं बैठेगी क्योंकि वो उतने अच्छे नहीं कर पा रहे हैं। तो अगर आप देखिए एटी के मोहन बगान की फॉर्मेशन की बात करें तो फोर टू थ्री वन से तो खेलते ही है, लेकिन अगर आप बोलेंगे कि, कि इस मैच में आप किनको खिलाना चाहें तो देखिए मैं चाहूंगा कि जो वो केरला ब्लास्टर्स के अगेंस्ट खेले थे जिस प्लेयर्स के साथ, अगर वो उस प्लेयर के साथ भी खेलते हैं तो मैं समझूंगा कि बहुत अच्छी एक प्लेइंग इलेवन वो लेकर आ रहे हैं। क्योंकि आप देखिए इसमें आप देखिए आशीष राय, प्रीतम कोटाल, हैमिल और बोस, ये जो पीछे बैकलाइन में खड़े होंगे तो मुझे लगता है कि ये उनकी मतलब बहुत सही बैकलाइन है। और अगर आप फिर मिड में जाते हैं तो देखिए मैक्यूग और मार्टिन्स और ह्यूगो बोमस, इनके साथ मुझे लगता है कि इनके साथ ही खेलना चाहिए। जैसे गलेगो आया है, इनको नहीं खिलाना चाहिए, ये नहीं चल पा रहे, तो इनके साथ मुझे लगता है कि बेटर खेल सकते हैं। और मनवीर सिंह और आशिक कुर्नियन जो है इनके साथ भी आप जा सकते हैं आगे। तो देखिए आशिक कुर्नियन की जगह आपके पास एक ऑप्शन है कि आप लिस्टन कोलासो के साथ भी जा सकते हैं प्लेइंग के लिए, लेकिन मुझे लगता है कि आशिक कुर्नियन के साथ भी अगर आप जाते हैं स्टार्टिंग में तो भी कोई दिक्कत नहीं है। लिस्टन कोलासो एक ऑप्शन बहुत अच्छा है और फिर बाद में नासिर वगैरह भी आ ही सकते, कोई दिक्कत की बात नहीं है। और आगे तो आपको पेट्रिटॉस के साथ जाना ही है, वो तो सिंपल सी बात है, कोई उसमें दूसरा लॉजिक लगने की बात ही नहीं है। तो देखिए ये प्लेइंग इलेवन मुझे बहुत बेटर लगती है और विशाल कैथ तो पीछे रहेंगे गोलकीपर एज अ गोलकीपर। तो देखिए मुझे लगता है कि फोर टू थ्री वन पे अगर ये प्लेयर्स के साथ अगर एटी मोहन बगान जाती है तो इस मैच में इन्हीं के साथ जाना चाहिए, मतलब ऐसा मुझे लगता है, मैं समझता हूँ। और देखिए derby है और बहुत बड़ा मुकाबला है और यहाँ से एटी के मोहन बगान अगर पॉइंट लेती है तो फायदा भी हो सकता है। तो इस पैक टीम के साथ जाएगी तो ज्यादा बेटर मतलब कि गेम प्ले भी होगा और रिजल्ट पॉजिटिव मिल सकते हैं एटी के मोहन बगान को। अब देखते हैं फरेंडो किस टाइप के प्लेयर्स को खिलाते हैं, क्या इन्हीं के साथ जाना चाहेंगे या कुछ और हो सकता है। अब देखिए ईस्ट बंगाल की अगर हम फॉर्मेशन की बात करें तो जैसा कि हमने बात करी फोर फोर टू के साथ ही जाते हैं स्टीफन कॉन्स्टेंटाइन। और अगर हम बोलें कि कौन से प्लेयर के साथ जाना चाहिए तो मैं समझता हूं कि इन प्लेयर्स के साथ जाना चाहिए। तो गोलकीपर तो कमलजीत सिंह हो गए, फिर बैकलाइन में करियाकू, लालचुन्नुंगा, गोलोई और लालरिंजवाला, इनके साथ ही जाना चाहिए क्योंकि ये जो है वो ज्यादा आपके साथ बेटर खेल सकते हैं। फिर महेश सिंह, ओडी हॉटी, रहमान, वीपी सुहेर के साथ आप जा सकते हैं, आगे सिल्वर जर्विस। तो ये मुझे लगता है कि मतलब ईस्ट बंगाल की अभी तो मुझे लगता है कि ये बेस्ट लाइनअप मुझे लगती है। इनके अलावा भी उनके पास प्लेयर्स है, अमरजीत है और भी प्लेयर्स है, लेकिन मुझे लगता है कि ये जो प्लेयर्स है ये ज़्यादा बेटर इनकी टीम में अभी कि फिलहाल की स्थिति में अगर आप बोलेंगे तो लास्ट इन्होंने खेला था चेन्नई के अगेंस्ट भी। और देखिए ईस्ट बंगाल इस मैच को हारेगी जीतेगी, लेकिन ज्यादा फर्क किस पे पड़ेगा, ज्यादा फर्क पड़ेगा स्टीफन कॉन्स्टेंटाइन पे, क्योंकि हो सकता है कि इस मैच को हारते हैं अगर वो तो जॉब, उनकी जो जॉब है उसके ऊपर थोड़ा सा असर पड़ सकता है। लेकिन अगर वो इस मैच को जीतते हैं तो कहीं ना कहीं अपनी जॉब सेव कर सकते हैं, मतलब कि आ, कर सकते हैं, आपको भी ऐसा समझ में आ रहा होगा। और फरेंडो के लिए भी देखिए इंपॉर्टेंट मैच तो दोनों टीम्स के लिए, क्योंकि derby एक अलग होता है, ISL में derby का एक अलग वैल्यू है और इन दोनों टीम्स के लिए वेस्ट बंगाल में derby का अलग ही महत्व है। और देखो आपको ही पता है कि इस मैच में ज्यादा पॉजिटिव फेवर अगर आप बोलेंगे तो एटी के मोहन बगान का ही जाता है कि वो ही जीत सकते हैं इस मैच को। लेकिन फिर भी देखते हैं ईस्ट बंगाल इस मैच में अगर कुछ है ना उलट फेर कर दे तो बहुत देखने वाली बात रहेगी। और देखिए अगर पिछले derby की बात करें तो पिछली derby को आपने देखा था स्टार्टिंग में क्या हो रहा था, स्टार्टिंग में एटीके मोहन बागान बहुत अच्छा खेला, फिर है ना 10-15 मिनट के बाद ईस्ट बंगाल अच्छा खेलने लगी। फिर सेम चीज सेकंड हाफ में भी, सेकंड हाफ में स्टार्टिंग जैसे हुआ तो एटीके मोहन बागान जो है वो अच्छा खेल रही है, फिर ईस्ट बंगाल धीरे धीरे फॉर्म में आ रही है। तो देखिए, आप ऐसा नहीं बोल सकते कि एक तरफा गेम प्ले होता है। derby में एक तरफा गेम प्ले नहीं हो रहा है। पिछले derby में हमने देखा एक तरफा गेम प्ले नहीं हुआ था, दोनों टीम्स ने इक्वली खेला, लेकिन स्कोर्स जो है वो एटीके मोहन बागान कर पाई, लेकिन चांसेस क्रिएट तो दोनों टीम के साइड से हो रहा है, चांसेस क्रिएट दोनों टीम के साइड से हो रहा है। और मैं एक और चीज के ऊपर बोलना चाहूंगा, जैसे ईस्ट बंगाल है, ईस्ट बंगाल के साइड से आप देखिए गोल स्कोरिंग है ना, आपको महेश सिंह के साइड से अच्छे क्रॉसेज मिल रहे हैं और क्लेटन सिल्वा जो है वो स्कोरिंग निकाल रहे हैं। बाकी अगर आप बोलेंगे तो गोल स्कोरर किधर है, नहीं है ना गोल स्कोरर, तो गोल स्कोरिंग की वहां पे बड़ी प्रॉब्लम चल रही है। पहली बात तो ये उनका अलग कर लो एक बात को, तो ये गोल स्कोरिंग का अगर आप छोड़ भी दो तो डिफेंस लाइन, उनकी डिफेंस लाइन भाई बहुत बर्बाद। आपको ही पता है, आपने ईस्ट बंगाल के गेम्स देखे, उनकी डिफेंस बहुत पुअर डिफेंस है और इसके ऊपर उनको काफी वर्क करना है। और देखिए मिड से भाई उनकी सप्लाई लाइन बनती ही नहीं है, ठीक है, बनती ही नहीं है, तो कहां से गेम प्ले बनेगा, तो गेम प्ले नहीं बनता। अब एटीके मोहन बागान की बात करें, भाई उनके पास है ह्यूगो बुमोस, वो पूरा गेम बना देता। पहली तो वो उधर एक अलग बात होगी, पीछे अभी ग्लेन मार्टिन आ गए, वो पूरा होल्ड अप प्ले कर देते पीछे, ठीक है। फिर मैक्यूक तो है ही, पिछले मैच में तो भाई मैक्यूक ने दो गोल मार दिए, ठीक है, तो वो एक अलग लेवल पे चल रहा है अभी तो। फिर उसके बाद उनके पास देखो अटैक क्रिएट करने वाले, इधर मनवीर सिंह है, इधर आशिक कुर्नियन है, या लिस्टन कोलासो को भी ले, या नासिरी को भी ले लो, वो भी अटैक क्रिएट करता खतरनाक, ठीक है। आगे आपके पास स्कोरर बैठा है, है ना, वो जो पेट्रीटॉस है भाई, वो तो हर मैच में गोल करने के लिए रेडी रहते हैं, बैठे। फिर पीछे बैकलाइन देखो, बैकलाइन भी बहुत अच्छी है उनके पास, है ना, तो ऑर्गेनाइज्ड है एकदम। तो ये जो एटीके मोहन बागान के पास है ना, ये थोड़ा सा पॉजिटिव चीज है कि उनके प्लेयर्स उनके पास ज्यादा बेटर है, उनकी टीम ऑर्गेनाइज्ड है, उनके जो है ना गेम प्ले स्टाइल है एटलीस्ट उनके पास कि ऐसे गेम प्ले बनाना है। तो यहाँ ईस्ट बंगाल जो है ना वो मार खा रही है। तो अभी देखिए ईस्ट बंगाल के पास ज्यादा ऑप्शंस क्या है, तो सेट पीसेस पे गोल निकल सकते हैं या काउंटर्स पे तो खेलती है वो, तो काउंटर पे अगर निकल गए तो निकल गए। लेकिन एटीके मोहन बागान तो देखिएगा बॉल पोजीशन भी चलाएगी, बहुत अच्छे से ना बिल्डअप प्ले करने की कोशिश करेगी, क्योंकि ज्यादा प्रेशर देखना ईस्ट बंगाल के कोच ईस्ट बंगाल की टीम ही लेगी, एटीके मोहन बागान उतना प्रेशर नहीं लेगी, क्योंकि भाई वो ऑलरेडी प्ले ऑफ में खेलने वाले हैं। और यहाँ पर क्या है ना, यहाँ एक दूसरी बात आ रही है ईस्ट बंगाल के लिए, एक तो कोच जॉब बचाने के लिए भी खेलेगा और प्लेयर्स के लिए है कि भाई derby जीत गए तो पूरा सीजन उनका अच्छा निकल जाएगा, लास्ट मैच है क्योंकि, है ना, तो एटीके मोहन बागान भी इस मैच को जीतना ही चाहेगी। तो मैच बहुत भयंकर होने वाला है, सीधी सी बात ही है। तो आपको है ना इसको मैच को देखना मतलब भाई भूलना नहीं है, मतलब ये देखना ही देखना है, टाइम निकालना है आपको 90 मिनट, चाहे कुछ हो जाए, दुनिया इधर की उधर हो जाए। तो ठीक है, आप इस मैच के लिए क्या कहना चाहते हैं, आपकी राय क्या लगता है आपको, किसका पलड़ा आपको ज्यादा भारी नजर आता है? काफी लोग अभी भी ईस्ट बंगाल के फेवर में चल रहे हैं कि ईस्ट बंगाल जीत सकती है, लेकिन मैं तो यहाँ पर बोल सकता हूँ भाई ज़्यादा पॉजिटिव अगर आप बोलेंगे तो वो मैं एटीके मोहन बागान के साइड जाना चाहूँगा, उनकी टीम ज़्यादा बेटर लग रही है। बाकी कुछ भी हो सकता है, हम तो न्यूट्रल फैन है, हम तो भैया indianfootball फैन है, हम तो कोई भी जीते, हमको तो मैच चाहिए जबरदस्त, तो वो हमको देखने को पक्का मिलेगा, ये हमको भरोसा है, विश्वास है। तो आप बताइए, आपकी जो भी कमेंट है, आपकी जो भी राय है कि इस मैच को लेकर आप जो कुछ कहना चाहें जरूर कमेंट में लिख के बताइएगा। और इसी तरह भारतीय football को सपोर्ट करते रहिए। बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, जय भारत।